नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? AAI का एग्जाम डेट घोषित हो गया है, आप सभी लोगों ने देख भी लिया होगा। और सबसे बड़ी बात है कि जैसा कि बताया गया था कि AAI जो होता है एग्जाम बहुत जल्दी करवाता है, मात्र आपको 70 से 75 दिन दिया है। और अगर देखा जाए तो फॉर्म भरने के लास्ट डेट से कायदे से एक महीने भी नहीं दिया है। आपका 4-5 तारीख के अगस्त में ही स्टार्ट हुआ था फॉर्म भरना, सितंबर में 4-5 तारीख तक था। उसके बाद देखा जाए तो 14 तारीख से लगभग आपका जो common cadre का है उसका एग्जाम है और बाकी एग्जाम तो जल्दी ही स्टार्ट हो गए हैं। एक बार हम लोग एग्जाम की डेट देख लेते हैं कि जो जूनियर असिस्टेंट ऑफिस का है वो 15 अक्टूबर का है, सीनियर असिस्टेंट का 21 अक्टूबर को है, जूनियर एग्जीक्यूटिव common cadre का सबसे पहला हो, सबसे पहले होगा वो 14 और 15 अक्टूबर को होगा। फिर जूनियर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस का जो है वो 23 अक्टूबर को है। जूनियर एग्जीक्यूटिव जो फायर सर्विसेज में बीटेक वाले थे इसमें 2-3 पोस्ट थी वो 21/10 थी। और उसके बाद देखा जाए जूनियर एग्जीक्यूटिव लॉ का जो है वो 21 अक्टूबर को पेपर है, मतलब 21 अक्टूबर को 3 पेपर है, सीनियर असिस्टेंट, जूनियर एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव लॉ का। उसके बाद देखा जाए तो जो जूनियर एग्जीक्यूटिव common cadre है इनका सबसे पहले है 14 अक्टूबर और 15 अक्टूबर। यानी बोल सकते हो कि आपके पास जो समय बचा है अगर 14 और 15 हटा दिया जाए तो अक्टूबर में 13 दिन बचा है और सितंबर में अगर आपके पास बचा है तो 2-3 दिन जो बचा है या 3 या 4 दिन बोल सकते हो। तो कहने का मतलब कि 16 से 17 दिन आपको ओवरऑल अभी से मिल रहा है और इसको आप मान के चलो कि 15 दिन ही मिल रहा है। अब सबसे बड़ी बात है, क्या 15 दिन में सिलेक्शन लिया जा सकता है, क्या 15 दिन में तैयारी की जा सकती है? तो इसका एक बहुत सीधा सा उत्तर यह है कि 15 दिन में तो आपको तैयारी बिल्कुल नहीं करनी है, ना ही 15 दिन में सिलेक्शन लेना है। आप इसकी तैयारी पिछले 70-60 दिन से कर रहे हो, अगस्त महीने से ही कर रहे हो और लगातार करते आ रहे हो। और टीम Pariksha Plus आपकी बहुत विधिवत इसमें प्रिपरेशन करवाई भी है। देखा जाए, मैंने आपको शुरू से बोला था कि ये जो आपका पूरा का पूरा AAI का एग्जाम है वो मैथ्स और रीजनिंग पे बेस्ड है। 342 पदों पे, जिसमें 277 पोस्ट लगभग आपका केवल किसका था, जो common cadre का निकला हुआ था, उसमें मेजरली common cadre के लिए ही बच्चे अप्लाई किए हैं। हालांकि मैंने देखा बहुत सारी संस्थाएं ये भी बोलती है कि इतने फॉर्म पड़े उतने फॉर्म पड़े, उसका कोई भी रियल डेटा नहीं है, इनके बहुत रैंडम आंकड़े हैं। 3.5 से 4 लाख अगर लेके चलो, बट उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। अब एग्जाम डेट जो मैं मान के चलूंगा कि आप जो सबसे ज्यादा है वो 14 और 14 और 15 अक्टूबर से आपका एग्जाम डेट स्टार्ट हो रहा है। और ये सबसे पहले जो JE junior executive common cadre का है उसी का आपका पहले एग्जाम है। तो आपको सबसे बड़ी बात है कि GS कैसे तैयार करना है, यहाँ पे सबसे बच्चे जो सबसे ज्यादा पैनिक हो रहे हैं वो GS के लिए लेके हो रहे हैं। अगर हम इसके सिलेबस को देखें तो इसका जो सिलेबस है वो पूरा का पूरा किसका, एसएससी के सिलेबस को उठा के रखा है। चाहे हम जनरल इंटेलिजेंस की बात करें, चाहे जनरल अवेयरनेस की बात करें, इंग्लिश कंप्रहेंशन की बात करें, या फिर हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें। और इसका जो पैटर्न है, पैटर्न भी आप लोग को अच्छे से पता होगा कि दो को दो पैंतीस पैंतीस के हैं और दो आपके कितने हैं यहाँ पे पैंतीस पैंतीस का सत्तर है, पैंतीस पैंतीस सत्तर क्वेश्चन, टोटल 150 क्वेश्चन का आपका जो ये पेपर है और 40 40 क्वेश्चन के आपके मैथ्स और रीजनिंग वाले पार्ट हैं। यहाँ पे अगर कर दिया जाए तो 40 40, तो जो ज्यादा वेटेज है आपका वो वेटेज आपका मैथ्स और रीजनिंग। यहाँ पे मैथ्स भी 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 40 नंबर का एक क्वेश्चन एक नंबर का है, और रीजनिंग भी आपका कितना पूछा जाएगा, रीजनिंग भी आपका 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा। मतलब आपके पेपर में टोटल 80 जो क्वेश्चन है वो केवल मैथ्स प्लस रीजनिंग है। और ये मैथ्स प्लस रीजनिंग क्योंकि आपकी एक्यूरेसी भी मेंटेन करते हैं, आपको सिलेक्शन की जो मेन बोल सकते हो कि चंक है वो क्या है, वो आपका मैथ्स और रीजनिंग ही है। उसके बाद इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस की बात किया जाए, यहाँ पे कोर GS नहीं है। सबसे ज्यादा बच्चे जो परेशान हैं यहाँ पे ये GS के लिए, तो जनरल अवेयरनेस है और दूसरा क्या है, इंग्लिश है। अब देखो अगर इसके सिलेबस को कराया जाएगा तो सिलेबस पूरा का पूरा किसके, जो एसएससी का नया पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग पे सिलेबस था, और जो संस्था करा रही है वो कौन करा रही है, आईबीपीएस करवा रही है। ठीक है, संस्था कौन करवा रही है, आईबीपीएस करवा रही है, इस चीज को समझिएगा। तो अब संस्था अगर आईबीपीएस है और पैटर्न एसएससी का है तो इसका मतलब जो क्वेश्चन होंगे वो कहीं ना कहीं एसएससी पैटर्न पे ही होंगे। लेकिन एसएससी पैटर्न से आप ये मत कंफ्यूज होइएगा, क्योंकि एसएससी का जो पैटर्न है वो जनरली कौन कराता आता है, टीसीएस कराता है, तो उनके जो क्वेश्चन होते हैं वो अलग होते हैं। जैसे मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में एडवांस पोर्शन अगर देखा जाए तो टीसीएस ज्यादा पूछता है, एल्जेब्रिक आइडेंटिटी हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, इनसे क्वेश्चन उसके ज्यादा होते हैं। बट अगर ये आईबीपीएस करवा रहा है तो मैथ्स में आपको बैलेंस पेपर देखने को मिलेगा, आपका जो अरिथमेटिक का पार्ट है और एडवांस का पार्ट है दोनों में ही बैलेंस तरीके से रहेगा। ठीक है, ऐसे ही आपका रीजनिंग रहेगा, तो आपको एज पर सिलेबस चीजें करते हुए चलनी है और आपका पेपर क्या आएगा, बैलेंस आएगा, और जो आपको सबसे ज्यादा स्कोर भी करना है वो स्कोर इन्हीं दोनों पार्ट से करना है। रही बात जीए की, तो जीए बहुत रैंडम होता है, क्योंकि इसने कुछ भी ऐसे ओपन करके नहीं बोला है कि आपसे पूछा क्या जाएगा, कुछ भी ओपन करके नहीं बोला है कि आपसे पूछा क्या जाएगा। इसमें जनरल अवेयरनेस लिख दिया है, उसके बाद आपके इंडिया एंड नेबर कंट्री के बारे में information, general policy, history, scientific approach ऐसे करके देता है। तो आप एक बोल सकते हो कि ये आपसे जो क्वेश्चन पूछता है वो स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके के हिसाब से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। तो अब अंतिम पंद्रह दिनों में हमारी तैयारी किस प्रकार से होनी चाहिए इसको समझते हैं। देखो सबसे ज्यादा आपको अंतिम दिनों में फोकस करना है मैथ और रीजनिंग। अब आप बोलोगे कि असल लास्ट टाइम में मैथ और रीजनिंग कैसे लगाएंगे, आपको लास्ट टाइम में ही लगाना है। मुझे पता है कि आप में से जो सबसे ज्यादा फॉर्म अप्लाई किए हैं वो प्रोफेशनल, प्रोफेशनल, आ, आ, जो डिग्री वाले बच्चे होते हैं, जैसे बीटेक हो गया, एमबीए हो गया, ये वाले बच्चे जो हैं वो भरते हैं, या जो टेक्निकल डिग्री होता है या प्रोफेशनल डिग्री होता है वही लोग अप्रोच करते हैं। कारण इसका मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश होता है, या सीधे बोले कि जो एसएससी की तैयारी करने वाले बच्चे हैं वो ज्यादा इस पे अप्रोच करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिलेबस आपके लिए नया था, ऐसा भी नहीं है कि आप इसका पहले से पढ़ाई नहीं कर रखे थे, ये सब कुछ आपका पढ़ा हुआ था, सिलेबस भी आपका पुराना था, केवल नाम बदल गया था, संस्था बदल गई है और आपके अलग से अतिरिक्त से फॉर्म आ गया था।
तो आपको वही Strategy करनी है। और मैक्सिमम एसएससी वाले जो बच्चे होते हैं या फिर जो टेक्निकल बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं, बीटेक बीई के बच्चे होते हैं या प्रोफेशनल डिग्री के बच्चे होते हैं, अंतिम समय में उनके अंदर मेहनत करने की कैपेसिटी होती है और ये बात मैं शायद मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तो आप लोग के लिए ये 15-17 दिन ये कम नहीं है, दम तोड़ मेहनत कर लीजिए, एज पर सिलेबस प्रैक्टिस कर डालिए। हाँ, कहाँ से आपको लगाना है तो आप थोड़ा बहुत एसएससी के प्रीवियस ईयर को उठा सकते हो, बट क्योंकि आईबीपीएस करा रहा है तो मे बी बहुत ज्यादा एसएससी का प्रीवियस ईयर ना करे, बट एटलीस्ट आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस और स्पीड बनाने में मौका मिलेगा। दो घंटे का आपका पेपर होगा, है ना, दो घंटे का पेपर होगा, तो आज से ही आप ये दो घंटे 120 मिनट का प्रैक्टिस करिए। 150 क्वेश्चन होंगे, 35 35 70 40 40 80 8 7 115 आठ सात पंद्रह, यानी कि कितना हो जाएगा 150 क्वेश्चन आपका टोटल, ये चार पोर्शन मिलके कर रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि नो निगेटिव, निगेटिव नहीं है, तो निगेटिव नहीं है तो आपका जो सेफ स्कोर होना चाहिए या गुड बोलो अटेम्प्ट तो आपका कितना होना चाहिए 150 के 150 क्वेश्चन। अब ऐसा भी मान के चलो कि 150 क्वेश्चन दो घंटे में करना बहुत टफ टास्क है, आपकी कितनी भी अच्छी प्रैक्टिस और पेपर आईबीपीएस करवा रहा है। तो जो बच्चा 150 से 150 क्वेश्चन देख लिया सही से, वो शुरू से लेकर दो 150 क्वेश्चन तक पहुंच गया, समझ लो कि आधा सिलेक्शन उसका वहीं पे है, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे क्या होंगे इसमें पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस दो घंटे आज से ही कि आप इसे अटेम्प्ट कर पाओ, आज से ही इस दो घंटे की प्रैक्टिस करना है कि 150 क्वेश्चन आप करो। टेस्ट इसमें ज्यादा से ज्यादा लगाओ। कहां से टेस्ट लगाओ, तो जहां से भी आप जुड़े हो, जिस भी संस्था से जुड़े हो, अगर वहां पे टेस्ट देते हैं या फिर आप टेस्ट बुक वगैरह से लगा सकते हो, वो ओपन है, आप वहां पे 100-200 रुपए खर्च करोगे, मैक्सिमम टेस्ट मिल जाएगा। मुझे पता है कि हो सकता है कि आपको एआई का 100% क्वालिटी ना मिल पाए, बट एटलीस्ट आपका काम क्या है, यहाँ पे प्रैक्टिस बनाना। ये मान के चलना कि आप एआई बेस्ड पे 100% पेपर, क्योंकि ये आ, बिल्कुल नया पैटर्न इस बार आया है और नए तरीके से पेपर हो रहा है, तो पहली बार कोई भी उस चीज को जज नहीं कर पाएगा पुराने पैटर्न पे। तो आपको मान के चलना है कि पहले आपको थोड़ा सा चैलेंजेस के लिए तैयार रहना है, किस प्रकार से आपको यहाँ पे तैयारी करनी है। क्लियर हो गई बात? तो सबसे ज्यादा आपको फोकस इन लास्ट में फिर से बता दे रहा हूँ, सबसे ज्यादा आपको फोकस किस पे करना है, सबसे ज्यादा फोकस आपको मैथ्स और रीजनिंग पे करना है। और जो जीए पढ़ना, जीए कैसे पढ़ना है उसके लिए मैं आपको बता देता हूं थोड़ा सा अलग से। देखो जीए पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले सबसे ज्यादा तैयार करना है स्टैटिक जीके। और स्टैटिक जीके में जैसे अगर आप इतिहास पढ़ते हो तो इतिहास में एक होता है, आप कहानी की तरह पढ़ते हो। एक इतिहास में जो मेजर पॉइंट, जैसे आप कुछ ना करो, आप केवल लूसेंट उठा लो, आप अगर कुछ ना पढ़े हो तो आप केवल लूसेंट उठा लो, और लूसेंट में हर चैप्टर में कुछ टेबल दिए होते हैं या हर चैप्टर की एक समरी दी होती है। जैसे अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं, हिस्ट्री की बात करूं तो हिस्ट्री में मेजर जो डायनेस्टी थी उनके फाउंडर कौन थे, है ना, जो साम्राज्य किन्होंने स्थापित किया, या फिर जो मेजर लड़ाइयां हैं, बैटल्स हैं, उनसे आप क्वेश्चन पढ़ लो। पॉलिटी में जो मेन अनुच्छेद है, एक से सौ तक अनुच्छेद अगर आप केवल कर लोगे तो वहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और सबसे ज्यादा जो चांसेस होता है वो फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी, मतलब आप बोल सकते हो कि एक से लेकर बावन तक का आर्टिकल अवश्य पढ़ लो, है ना। अगर पॉलिटी की बात करें हिस्ट्री में तो पहले आपको समझ के चलना है। हाँ, हिस्ट्री में आपको क्या समझ के चलना है, हिस्ट्री में समझ के चलना है कि आपको क्या पढ़ना है, आपको बैटल पढ़ना है, आपको क्या पढ़ना है, आपको लड़ाइयां पढ़ना है, आपको जो डायनेस्टी है, जो डायनेस्टी है उनको पढ़ना है। उसके बाद जो फेमस पर्सन है, जो फेमस पर्सन है, इतना अगर आप हिस्ट्री में पढ़ लोगे तो बहुत है। इसके अतिरिक्त अगर आप स्टैटिक में पढ़ पाते हो तो मॉडर्न इंडिया से ज्यादा पढ़ने का प्रयास करना। जैसे अठारह सौ सत्तावन क्रांति में कोई फेमस पर्सन क्या था, या फिर कोई आ, आ, जो न्यूज़पेपर या फिर कोई किसी ने आ, बोल सकते हो कि किसी सोसाइटी की जो खोज की है ना, उनके बारे में, जैसे मदन मोहन मालवीय हो गया, ब्रह्मो समाज हो गया, इन सब के बारे में आप हिस्ट्री के परिप्रेक्ष्य में पढ़ना। अगर पॉलिटी की बात करो इंपॉर्टेंट पंद्रह दिन में, तो पॉलिटी में आपको क्या पढ़ना है, पॉलिटी में आपको एक से लेके बावन तक के आर्टिकल आप पढ़ लो। और इसके अतिरिक्त आप अगर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर, अगर ये दो चीज पढ़ लोगे तो इससे ज्यादा, और एक मनी बिल, मनी बिल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और ज्वाइंट सेशन, इतना अगर आप कर लोगे तो पॉलिटी में इससे बाहर नहीं आएगा। साथ में ही अगर मैं बात करूं, साथ में अगर मैं ज्योग्राफी की बात करूं, आपको ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है, तो ज्योग्राफी में केवल इंडियन की पॉलिटिकल, इंडिया पॉलिटिकल ज्योग्राफी क्या पढ़ना है, इंडिया पॉलिटिकल ज्योग्राफी पढ़ना है, मतलब स्टेट एंड बाउंड्री। किसकी बात कर रहे हैं, state and boundary. State and boundary मतलब क्या कि कितने ऐसे राज्य हैं जो कोस्टल एरिया है, कोस्टल बोल सकते हो कि तटीय क्षेत्र हैं, या कितने ऐसे राज्य हैं जो इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर कर रहे हैं, इक्वेटर सॉरी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कितने राज्यों से पास हो रही है, जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो कितने राज्यों से होके पास कर रही है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको जो मेन मेन स्टेट बाउंड्री और जो मेजर रेखाएं हैं ये आपको केवल ज्योग्राफी में पढ़ना है, इसके अतिरिक्त लास्ट में कुछ मत पढ़ो। उसके बाद इकोनॉमिक्स आपको नहीं पढ़ना है जनरल अवेयरनेस में। इकोनॉमिक्स की जगह पे क्या पूछा जाता है, करंट अफेयर पूछा जाता है। तो आपको क्या पढ़ना है, आपको करंट अफेयर सबसे ज्यादा पढ़ना है। और इसके बाद फिर आपको जनरल अवेयरनेस, जैसे जनरल अवेयरनेस में फेमस बुक हो गया, फेमस पर्सन हो गया, फर्स्ट इन इंडिया हो गया, फर्स्ट इन वर्ल्ड हो गया, लार्जेस्ट इन इंडिया हो गया, लार्जेस्ट इन वर्ल्ड हो गया, वर्ल्ड हो गया, स्मॉलेस्ट इन इंडिया हो गया, स्मॉलेस्ट इन वर्ल्ड हो गया, या बुक्स एंड ऑथर्स हो गए, या फिर किसी स्पोर्ट्स से हो गया। तो ये सारी चीजें आपको स्टैटिक में पढ़ना है। और इसलिए मैं बोल रहा हूं कि लास्ट के पंद्रह दिन में अगर आप केवल जीए पे फोकस रहोगे तो आप अपना समय बर्बाद करोगे। ज्यादा से ज्यादा आपको मैथ्स और रीजनिंग पढ़ना है क्योंकि वहीं से आपका एक्यूरेसी आएगा। इंग्लिश के बारे में मैं बताऊं तो इंग्लिश में आपको केवल क्या पढ़ना है, ज्यादा से ज्यादा आपका प्रयास होना चाहिए वोकैब्स, ज्यादा से ज्यादा आपका प्रयास होना चाहिए वोकैब्स पे, जिसमें आपका जैसे स्पेलिंग एरर हो गया, इस पे आप पकड़ बनाओ, इसमें आपका ईडम हो गया, ये एक बार पढ़ लेते हो जल्दी भूलते नहीं हो, ठीक है, या फिर आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, या फिर आपका सिनोनिम्स हो गया, या फिर आपका एंटोनिम्स हो गया। ये सारी चीजें, ये सारी चीजें अगर आप तैयार करोगे इंग्लिश में तो इसके बिहाफ पे आपका क्या हो जाएगा, ग्रामर पोर्शन भी कहीं ना कहीं स्कोर आपका अच्छा हो जाएगा, क्योंकि वोकैब में डायरेक्ट वोकैब तो पूछ ही लेता है, साथ में आपके जो फिलर होते हैं, फिलर होते हैं वो भी कई बार क्या होते हैं, वोकैब बेस हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त जो आपका कंप्रहेंशन होता है, जितनी जितनी अच्छा आपका क्या होगा, जितना अच्छा आपका वोकैब होगा उतना ही अच्छा आपका क्या हो जाएगा, कंप्रहेंड कर पाओगे आप किसी पैराग्राफ को, और कंप्रहेंशन जो होता है, पैसेज होता है, उतना अच्छा स्कोर होता है। तो अंतिम पंद्रह दिन में आप जितना, और इसमें तो स्ट्रिक्टली आप अपने आप को कहां पे रहो, एसएससी के प्रीवियस ईयर, एसएससी के पीवाईक्यूज अगर आप रट लेते हो तो ये आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। इंग्लिश में आपको ग्रामर पंद्रह दिन में मत पढ़ो तो ज्यादा बेटर है, आप ज्यादा से ज्यादा वोकैब पढ़ो। GS में ज्यादा से ज्यादा आप स्टैटिक और करंट अफेयर्स, स्टैटिक और करंट अफेयर्स ज्यादा से ज्यादा पढ़ो। मैथ्स और रीजनिंग में सारे पोर्शन को आप लगाते रहो। रीजनिंग में क्योंकि एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ना पड़ता है, मैथ्स में कई सारे आयामों को पकड़ना पड़ता है, तो इसलिए मैथ्स और रीजनिंग पे ज्यादा फोकस आप करते रहो। तो उम्मीद है कि ये आपकी एक जो छोटी सी स्ट्रेटेजी है कि अंतिम पंद्रह सत्रह दिन में हमें पढ़ना क्या है, ये आपके लिए बहुत ज्यादा कारगर रही, रहेगी। और अगर आप इस स्ट्रेटेजी पे फॉलो करोगे तो आपको फायदा में मिलेगा। बाकी आपकी अपनी भी स्ट्रेटेजी हो सकती है, हर बच्चे की अपनी स्ट्रेटेजी होती है, ऐसा नहीं है कि आप मेरी ही बताई हुई स्ट्रेटेजी पे फॉलो करो, आप अपनी भी स्ट्रेटेजी कर सकते हो। बाकी मैं इसका एक कितने घंटे किस सब्जेक्ट को किस टॉपिक को देना है उसके लिए मैं एक डिटेल्ड वीडियो आपको लेके आऊंगा। इसमें केवल मैं आपको बस इतना बताना चाह रहा हूं कि आपको लास्ट में मैथ्स और रीजनिंग पे ज्यादा फोकस करना है, इंग्लिश में वोकैब पे फोकस करना है और GS में स्टैटिक और करंट अफेयर्स पे फोकस करना है। इसके अतिरिक्त आपको ज्यादा फोकस नहीं करना है। आप नई किताबें पढ़िए मत, जो आप पढ़ रहे हैं वही पढ़ते आइए, जो नोट्स आपके पास है आप उन्हीं से पढ़िए, और जो नए ना ही किसी लेक्चर को देखने का प्रयास करिए। अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो ज्यादा बेटर वही है। बाकी जो भी समस्या है आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर आप चैनल पे नए, नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।